स्कोडा की नई कार लॉन्च और बाजार मुकाबला। स्कोडा अपनी नई कार जल्द गए ही भारतीय बाजार में लॉन्च करने की तैयारी कर रही है। ये गाड़ी एसयूवी सेगमेंट में पेश की जाएगी और इसका मुकाबला टाटा, मारुति और हुंडई जैसी प्रमुख कंपनियों से होगा। स्कोडा की ये गाड़ी सेडान और एसयूवी दोनों सेगमेंट में प्रतिस्पर्धा बढ़ाएगी। नई कार में कितनी क्षमता का इंजन होगा, इस पर फिलहाल कोई आधिकारिक जानकारी नहीं है। रियल जीडीपी में 7.2 फीसदी की वृद्धि का अनुमान भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर ने 2024-25 में भारत की रियल जीडीपी में 7.2 प्रतिशत की वृद्धि का अनुमान जताया है। उन्होंने कहा कि बेहतर कृषि परिदृश्य और ग्रामीण मांग से निजी उपभोक्ता में बढ़ोतरी की संभावना है। सेवाओं में निरंतर उछाल से शहरी मांग को भी समर्थन मिलेगा, जबकि सरकारी खर्च में तेजी और कंपनियों की मजबूत बैलेंस शीट निवेश गतिविधियों को प्रोत्साहित करेगी। टाटा सन्स आईपीओ सितंबर 2025 तक होगा लिस्टेड। आरबीआई ने टाटा सन्स के शेयर बाजार में लिस्टिंग से छूट देने के प्रस्ताव को अस्वीकार कर दिया है। इसके अनुसार अब टाटा सन्स को सितंबर 2025 तक शेयर बाजार में सूचीबद्ध होना अनिवार्य होगा। टाटा समूह की कंपनियों जैसे टाटा केमिकल्स और टाटा इन्वेस्टमेंट कॉरपोरेशन के शेयर्स में इस खबर के बाद तेजी दर्ज की गई है। सोने और चांदी के भाव में तेजी। सोमवार को सोने और चांदी के वायदा भाव रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गए। मंगलवार को सोने के वायदा भाव अठहत्तर हजार दो सौ पचास रुपये और चांदी के भाव अंठानबे हजार पचास रुपये के करीब कारोबार कर रहे थे। मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज एमसीएक्स पर सोने और चांदी की कीमतों में तेजी का रुझान देखा जा रहा है, जो वैश्विक बाजार के रुझानों से मेल खा रहा है।